Hi guys, welcome back to my channel. आशा करती हूँ आप सभी अपने घर में सुरक्षित और अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ और आज मैं आपके लिए बहुत ही चटपटी हेल्दी रेसिपी लेके आई हूँ। जो देखिए कितने कलरफुल मैंने सब्जियाँ ली हैं और आप सभी जानते हैं जितने कलर्स उतने फ़ायदे। तो देखिए इसके लिए मैंने एक बड़ा प्याज लिया है, एक टमाटर लिया है, एक मीडियम साइज़ का गाजर और एक मीडियम शिमला मिर्च ली है और थोड़े सा धनिया और तीन चार हरी मिर्च ली। हर हरी मिर्च मेरे पास सिर्फ तीन चार ही थी, इसलिए मैंने थोड़ी कम ली है। आप चाहें तो और भी ज़्यादा ले सकते हैं, क्योंकि चटनी तो जितनी तीखी होती है सैंडविच में उतना मज़ा आता है। तो आज मैं सिर्फ हरी चटनी बनाने वाली हूँ, जिसमें मैंने हरा धनिया डाला है, थोड़े से हरे मिर्च डाले हैं, एक छोटा चम्मच जीरा और थोड़ा नींबू का रस डाला है। फ्रेंड्स, आज का नींबू इतना बड़ा था कि देखिए फिट भी नहीं हो रहा है प्रॉपर। थोड़ा सा कठिन हुआ मुझे इसका रस निकालने में, बट निकाल ही लिया। थोड़ा सा नमक ऐड किया, बस घुमा लेंगे मिक्सर का जार और इसका एकदम फाइन पेस्ट बनाएंगे। और ये आज की चटनी का सीक्रेट है, जो कि यहाँ पे मतलब मुंबई में स्ट्रीट में लोग ऐसा करते हैं चटनी बनाते वक्त। वो जो साइड्स का कट करते हैं, वो ब्रेड के जो साइड्स के बॉर्डर्स को कट करते हैं, वो फेंकते नहीं हैं, इसी चटनी में मिक्स कर देते हैं, ताकि जितना भी पानी है वो इसमें एब्जॉर्ब हो जाता है और चटनी थोड़ी सूखी बन जाती है और हमारे सैंडविच बनाते वक्त ब्रेड गीले नहीं होते हैं। तो ये देखिए, अभी मैं सबसे पहले ब्रेड लिए है, दो स्लाइसेस लिए हैं और अभी मैं इसमें बटर लगाऊंगी। मुंबई के स्ट्रीट में जब आप सैंडविच खाने आएंगे तो दो तरह की चटनी दी जाती है, एक हरी चटनी और एक तीखी चटनी। तीखी चटनी की रेसिपी मैंने आज शेयर नहीं की है, क्योंकि आज मुझे लहसुन खाने का मन नहीं था। बहुत सारे लहसुन डलते हैं उसमें, बहुत सारी मिर्च डलती है, बहुत ही तीखी होती है वो चटनी, जो हर कोई नहीं खा पाता है। तो मैं फिर कभी अदर सैंडविचेस में आपके साथ वो चटनी की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। तो ये देखिए, मैंने ग्रीन चटनी लगा दी। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अभी मैं प्याज डाल रही हूँ और हर सब्जी के ऊपर मैं ये स्प्रिंकल कर रही हूँ। क्या स्प्रिंकल कर रही हूँ ये आज के वीडियो में मैंने थोड़ा सा सस्पेंस रखा है, आपको थोड़ी देर बाद बताती हूँ। तो ये देखिए, जो भी सब्जियाँ डालना है सब डाल सकते हैं आप। इसमें मैंने खीरा नहीं डाला है, मतलब जिसे काकड़ी भी बोलते हैं और इंग्लिश में Cucumber भी बोलते हैं, वो भी डालेंगे तो बहुत ही अच्छा लगता है सैंडविच। और जैसा कि नाम ही है कि Veg Toast Sandwich, तो जितनी वेजिटेबल्स डालेंगे उतना हेल्दी होता है और ये बहुत ही आसान होता है, बहुत जल्दी बन जाता है। कभी बहुत भूख लगी है, आपके पास टाइम नहीं है, तब भी आप ये सैंडविचेस बना सकते हैं। फटाफट सब्जी काटी, भरी और बस सेक ली। तो ये देखिए, बटर लगाया मैंने, जिस साइड बटर नहीं लगाया था उसे नीचे रखा और जिस साइड बटर लगाया था उसे ऊपर रखा है।
बस इसे मीडियम से लो फ्लेम में सेक लेंगे। अगर आप एकदम लो फ्लेम में इसे सेकते हैं तो ये बहुत ही क्रिस्पी और वेजिटेबल्स जो अंदर हमने स्टफ़ किए वो हाफ कुक हो जाते हैं और वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। इसे आप फुल फ्लेम में बिल्कुल नहीं पकाइएगा क्योंकि फुल फ्लेम में कच्ची रह जाती है सब्जियाँ और सैंडविच में बिल्कुल भी टेस्ट नहीं आता है। तो मीडियम से लो फ्लेम में ही इसे कुक करें। और आप इस तरह से बीच बीच में खोल के चेक कर सकते हैं कि ये कुक हुआ है कि नहीं हुआ है। तो बस हो गया एक सैंडविच तैयार। अभी मैं दूसरा सैंडविच भी इसी तरह से सेक लूँगी। बटर लगाएंगे, उसके बाद सैंडविच स्टफ़ करके इसके अंदर रख देंगे। देखिए इसके बॉर्डर निकाल के मैंने बताया, उसका बॉर्डर नहीं निकाला निकाला था मैंने फर्स्ट का, सेकंड का बॉर्डर निकाला। फ्रेंड्स बता देना चाहूँगी कि अगर अगर वाइट ब्रेड यूज़ कर रहे हैं तो उसका बॉर्डर निकालना बहुत ही, मतलब जो किनारे होते हैं ब्रेड के, वो निकालना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि वो टेस्ट में अच्छे नहीं लगते। लेकिन अगर ब्राउन ब्रेड यूज़ कर रहे हैं, एकदम सॉफ्ट है, फ्रेश ब्रेड है, तो उसमें जो साइड्स हैं वो निकालना ज़रूरी नहीं होता है। तो ये देखिए दूसरा सैंडविच भी मेरा रेडी हो गया है। तो है ना एकदम आसान और फटाफट बनने वाला सैंडविच, और टेस्ट भी एक बार आप खाइएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो बस इसी तरीके से हम रिपीट करके मैंने जितनी भी जितना भी आपको बताया है सब्जियां, वो लगभग एक पैकेट या छः सैंडविच बन जाते हैं उतने मसाले में। और अगर आप इसी वेज को चीज़ Veg Toast Sandwich बनाना चाहते हैं तो बस अंदर सब्जियों के साथ थोड़ा क्रश करके चीज़ डाल दीजिए और सर्व करते समय ऊपर से भी चीज़ डाल दीजिए, तो वो बन जाएगा चीज़ Veg Toast Sandwich. तो देखिए दो सैंडविच की रेसिपी मैंने आज आपके साथ एक ही वीडियो में शेयर करी। अब मैं बताती हूँ कि मैं बीच बीच में वो क्या डाल रही थी। हर जितने बार मैं सब्जियाँ डाल रही थी उतने बार उसके ऊपर मैं हल्का हल्का सा चाट मसाला स्प्रिंकल कर रही थी, क्योंकि चाट मसाले का भी फ्लेवर सैंडविच में बहुत अच्छा आता है मसालों सब्जियों के साथ में। मैंने नमक बिल्कुल भी नहीं डाला क्योंकि हमने चटनी में ऑलरेडी नमक डाला था और चाट मसाला में भी हल्का सा नमक रहता है। तो है ना एकदम मस्त रेसिपी सैंडविच की। तो बनाए, आप भी बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। तो कैसा लगा आज का video? Thank you, keep watching my videos.